अस्सलाम डियर लर्नर्स, आज आपकी टेक्स्ट बुक के chapter a different kind of school की एक्सरसाइज लैंग्वेज वर्क हम उठा रहे हैं। इसमें हमें क्या है, यहाँ पे दिया गया है match the words and phrases with their meanings in the box below. यहाँ पर कुछ फ्रेजेस दिए गए हैं और वर्ड्स, और इनके आगे जो है खाली ब्लैंक स्पेस हैं, और इसके नीचे यहाँ पे जो बॉक्स है इसमें ये फ्रेजेस और इनके मीनिंग्स जो हैं ये दिए गए हैं। तो ये हमें इन खाली जगहों में इनके सामने करेक्टली जो है वो देख के बताने हैं। तो पहला है हमारे पास होम सिक। होम सिक इसमें हम ढूंढ के जो ठीक है वो लिखेंगे। तो हमने लिखा है इसका, इसके meaning return home after being away from it. और उसके बाद हमारे पास दूसरा है प्रैक्टिकली। प्रैक्टिकली इसके साथ हमें करेक्टली ये मैच होता है ऑलमोस्ट और वेरी नियरली। इसके बाद है थर्ड इट पेन्स मी, इसका करेक्ट है इट हर्ट्स मी। और उसके बाद फोर्थ है जॉली, तो इसका है हैप्पी, इसके साथ हैप्पी मैच होता है। इसके बाद फिर फिफ्थ है हमारे पास थाटलेस। थाटलेस का मतलब है नॉट वेरी केयरिंग। इसके बाद हमारे पास है क्रूच, ये एक होता है T shaped support for a lame person, यानी जो इंसान चल नहीं सकता उसके सपोर्ट सहारे की ज़रूरत होती है, वो अपने हाथों में पकड़ के आगे चलता है, इसको क्रूच कहते हैं। सेवन्थ हमारे पास है मिसफॉर्चून। मिसफॉर्चून का मतलब है बैड लक। और लास्ट है हमारे पास गास्टली। गास्टली का मतलब है फ्राइटफुल। तो इस तरह से हमने ये इस टेबल से ये फ्रेजेस करेक्टली इनके साथ मैच किए और ये आप पढ़ेंगे और इनको कॉपी पे उठाएंगे और याद भी करने करेंगे इंशाअल्लाह।